जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप लोग यह बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय छठी मैया जरूर लिखें। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2023 में चैत्र के महीने में छठ पूजा कब से शुरू होगा, कब समाप्त होगा, नहाए खाए किस दिन होगा, खरना किस दिन होगा, संध्या अर्घ किस दिन होगा एवं उषा अर्घ किस दिन होगा। जी हाँ दोस्तों, चैती छठ साल 2023 से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आज इस वीडियो के माध्यम से हम आप लोग को देंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक करेंगे और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके मेरे इस वीडियो को शेयर करेंगे। तो चलिए जानते हैं कब से शुरू हो रहा है चैती छठ 2023 का महापर्व। हिंदू कैलेंडर के अनुसार हर साल दो बार छठ महापर्व का त्यौहार मनाया जाता है, पहला चैत्र माह में और दूसरा कार्तिक माह में। संतान की कामना और घर परिवार के सदस्यों के अच्छे स्वास्थ्य, सुख, खुशहाली की कामना के लिए यह व्रत उत्तम माना गया है। पौराणिक कथाओं के अनुसार इस दिन भगवान सूर्य के साथ उनकी बहन छठी मैया की पूजा करने से देवी अत्यंत प्रसन्न होती है। इसके अलावा इस व्रत के पुण्य के प्रभाव से घर में सुख, शांति व खुशहाली आती है। आपको बता दें कि साल 2023 में चैती छठ पूजा की शुभ तिथियां, साल 2023 में चैती छठ की शुरुआत 25 मार्च 2023 दिन शनिवार से हो जाएगा, जिसका समापन पारण के साथ 28 मार्च 2023 दिन मंगलवार को होगा। चलिए जानते हैं नहाए खाए किस दिन होगा, खरना किस दिन होगा, संध्या अर्घ किस दिन होगा एवं उषा अर्घ किस दिन होगा। चैती छठ का नहाए खाए 25 मार्च 2023 दिन शनिवार को है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार इस दिन संपूर्ण स्वच्छता का ध्यान रखते हुए छठ पूजा के लिए गेहूं और चावल को धोकर सुखाया जाता है। इसके अलावा इस दिन कद्दू भात को प्रसाद के रूप में खाया जाता है। छठ पूजा का दूसरा दिन खरना का होता है, जो कि 26 मार्च 2023 दिन रविवार को है। इस दिन छठ व्रती पूरा दिन निर्जला व्रत रखते हैं और संध्या के समय आम और अन्य लकड़ी के जलावन का इस्तेमाल करके चूल्हे पर गुड़ की खीर बनाते हैं और इसे प्रसाद के रूप में खाकर लोगों में बांटा जाता है। संध्या अर्घ चैती छठ का तीसरा दिन संध्या अर्घ का होता है, जो 27 मार्च 2023 दिन सोमवार को है। इस दिन डूबते सूर्य को अर्घ दिया जाएगा और 28 मार्च 2023 दिन मंगलवार को उगते हुए सूर्य को अर्घ दिया जाएगा। इसके बाद छठ व्रती पारण करेंगे, जिसके बाद छठ महापर्व संपन्न होगा। तो ये थे साल 2023 के चैती छठ व्रत से जुड़े संपूर्ण जानकारी। उम्मीद करती हूँ कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस gharelu khabar चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.